So hello everyone and welcome back to another video of the LeetCode Daily Challenge. आज हम डिस्कस करेंगे nth Tribonacci number. Company tags की बात करें तो it has been asked in Adobe, Apple, Accenture, Coursera. Okay, तो क्वेश्चन कह रहा है the Tribonacci sequence Tn is defined as follows: T of 0 0, T of 1 1, T of 2 1, T of n plus 3 is equal to T of n plus n plus 1 plus n plus 2. Okay, for all n is greater than equal to 0. Given n, return the value of T of n. Okay, so कुछ एग्जाम्पल्स हैं यहाँ पे। कंस्ट्रेंट्स की बात करें तो n 0 से लेके 37 तक, the answer is guaranteed to fit in a 32 bit integer. Okay great. चलो तो before jumping on to the question, मैं दो दिन से मैंने वीडियोस नहीं डाली, बट थैंक्स अ लॉट, इतने सारे मैसेजेस, भैया are you well, are you fine. नहीं मैं बहुत बढ़िया हूँ। एक्चुअली क्या हुआ कि लास्ट दो दिन बहुत बिजी थे, मेरे को बस सोने और खाने का ही टाइम था, तो मैं वीडियोस फिर नहीं डाल पाया। दो क्या एक्चुअली लास्ट के चार दिन बहुत बिजी गए, तभी एक दिन वीडियोस दस साढ़े दस बजे मैंने रात में डाली थी, अगले दिन तो फिर टाइम ही नहीं मिला। बाय द वे मैंने वो दोनों क्वेश्चन सॉल्व करे जो लास्ट दो दिन में आए थे, इन दोनों बी एफ एस से हो गए थे। अ, वो नंबर लॉक वाला काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, मुझे काफ़ी पसंद आया, मेरा बड़ा मन हुआ था कि मैं उस पर वीडियो बनाऊँ, बट टाइम ही नहीं मिला। चलो कोई बात नहीं। चलो तो इस Problem Statement को डिस्कस करते हैं। सो यार क्वेश्चन कह रहा है कि आपको मैं एक फार्मूला देता हूँ T of n plus three, जो पिछले तीन का सम होने वाला है, यानी कि n, n plus one and n plus two, और आपको कुछ बेस वैल्यूज़ दी हैं, यानी कि अगर n की वैल्यू जीरो है तो टी ऑफ जीरो आ जाएगा जीरो, n की वैल्यू वन है तो टी ऑफ वन आ जाएगा वन, एंड n की वैल्यू टू है तो टी ऑफ टू आ जाएगा वन। ये तीन बेस केस हैं एंड उसके बेसिस पे अब ये n देते जाएंगे और आपसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आप आंसर निकालो, ठीक है। तो लेट्स अंडरस्टैंड कि ये हो क्या रहा है। इस फॉर्मूले को अगर ब्रेक करें तो एज I have said ये पिछले तीन का सम है, ठीक है। So let's say this is zero, n zero, this is n of one, this is two, this is three, this is four, similarly this is five. Okay, these are the values of n. अब एन जीरो हमें पता है दैट इज जीरो, वन पता है दैट इज वन, टू पता है दैट इज वन, ये तीनों बेस केस हैं, ठीक है। नाउ अगर थ्री होता तो क्या होता, पिछले तीन का sum. According to this formula अगर ये n प्लस थ्री है, ठीक है, ये n प्लस थ्री है, तो what is going to be n? n आपका ऑब्वियसली जीरो होगा। What is n plus one? n plus one one होगा। What is n plus two? n plus two आपका टू होगा, करेक्ट। तो इन तीनों का सम निकालो, one plus one two, two plus zero is two, ठीक है, ग्रेट। नेक्स्ट चलते हैं, फोर के लिए क्या आंसर होना चाहिए, पिछले तीन का सम, पिछले तीन मतलब इन तीनों का सम, तो two plus one is three plus one is four, ठीक है। तो हमारे केस में इस वाले में आंसर फोर आएगा। देन फाइव की बात करें तो आंसर क्या आएगा, four plus two plus one, six plus one is seven, ठीक है, ठीक है। तो आपको बहुत सिंपल लग रहा होगा ये, बट ये एक्चुअली किसकी प्रॉब्लम है, ये Dynamic Programming की प्रॉब्लम है, ठीक है। अब यहाँ पे DP कहाँ से पिक्चर में आ रहा है, हम तो तीन चीज़ों का सम ले रहे हैं। देखो मैं तुम्हें एक चीज़ समझाता हूँ, अ, इसे थोड़ा फंक्शनली लिखते हैं, हो सकता है वीडियो आपको थोड़ी सी बोरिंग लंबी लग जाए, बट मैं चाह रहा हूँ कि DP के जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं वो हमें क्लियर हो। एफ ऑफ फाइव डिफाइन करते हैं, ठीक है, दिस इज फाइव। फाइव का आंसर किस पे डिपेंड कर रहा है, एफ ऑफ फोर, ठीक है, यहाँ पे जो आंसर आया, plus f of three plus f of two, करेक्ट, यही है ना अकॉर्डिंग टू दिस फॉर्मूला। अब क्या एफ ऑफ फोर आपको पहले से पता है? नहीं, हमें इसे सॉल्व करना पड़ेगा, हमें पहले से नहीं पता, तो हम एफ ऑफ फोर सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। What is f of four? अब अगेन ये हो जाएगा f of three plus f of two plus f of one, ठीक है। नाउ एफ ऑफ थ्री, क्या हमें एफ ऑफ थ्री पता है? बिल्कुल नहीं पता है, हमें इसे फिर से सॉल्व करना होगा। So this is nothing but f of two plus f of one plus f of zero, correct. Now क्या मुझे एफ ऑफ जीरो पता है? हाँ, क्वेश्चन में दिया है जीरो होगा। एफ ऑफ वन पता है? हाँ, क्वेश्चन में दिया है वन होगा। एफ ऑफ टू पता है? हाँ, क्वेश्चन में दिया है वन होगा। तो इसे सॉल्व करके मैंने एफ ऑफ थ्री क्या निकाला? One plus one is two, two plus zero is two, ठीक है। तो I know f of three is two. Now क्या मुझे एफ ऑफ टू पता है? हाँ, क्वेश्चन में दिया है, व्हाट इज इट? वन। वन पता है? हाँ, क्वेश्चन में दिया है, ये क्या है? वन। तो one plus one is two, two plus two is four, ठीक है। Now what about f of five? मैं फोर निकालने गया था, फोर का आंसर क्या आया? Four. F of four is four. Now what is f of three? फिर से कैलकुलेट करते हैं। F of three is equal to, अरे एक मिनट, ये तो हमने कैलकुलेट करके रखा है, तो हम इसे क्यों नहीं यूज कर लेते हैं, ठीक है। तो चलो इसे यूज करते हैं। तो f of three is two, done, ये हमने ऑलरेडी कैलकुलेट करा था। What is f of two? F of two question में गिवन है, that is one. So four plus two is six plus one is seven, ठीक है। तो यहाँ पे तुमने एक चीज़ नोटिस करी, एफ ऑफ थ्री मैंने ऑलरेडी कैलकुलेट करके रखा हुआ था, तो मुझे दोबारा कैलकुलेट नहीं करना पड़ा। This is what is dynamic programming. मैं क्या करता हूँ, मैं प्रीवियसली जो भी मैंने स्टेट देखा है उसे कहीं पे स्टोर कर लेता हूँ। तो अगर मैं एफ ऑफ थ्री जब इसके लिए कैलकुलेट कर रहा था और कहीं स्टोर करके रख लेता कि भाई एफ ऑफ थ्री का आंसर ये होगा, तो अगली बार जब भी एफ ऑफ थ्री आएगा we can definitely pick this value, no need to recalculate. And this is nothing but dynamic programming, ठीक है। अब आपकी मर्जी, चाहो तो इसे रिकर्जन से सॉल्व करो, चाहो तो इसे रिकर्जन के बिना सॉल्व करो। Uh, मैं आपको बिना रिकर्जन के बताता हूँ बिकॉज आई एम अज्यूमिंग कि अभी हमें रिकर्जन यूज़ करने के बहुत मौके मिलने वाले हैं। Okay, so now let's get back how to solve this kind of problems या DP प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे किया जाता है। ऑब्वियसली हमें प्रीवियस स्टेट कहीं स्टोर करना पड़ेगा। तो जो मैंने आपको यहाँ विजुअलाइज करा, ये मैंने एक्चुअली स्टोरी तो किया है। जब मैं इसके लिए कैलकुलेट कर रहा था मैंने कहा भाई पिछली तीन वैल्यूज़ लेके आ जाओ, ठीक है। जब इसके लिए कैलकुलेट कर रहा था मैं कह रहा था यार फिर से पिछली तीन लेके आ जाओ। तो what is this? This is a data structure. Any data structure you can use जहाँ पे तुम इन वैल्यूज़ को स्टोर कर पाओ, जिससे तुम्हें इजीली पता चल जाए कि अच्छा ये अगर x है तो x माइनस वन वैल्यू क्या है, x माइनस टू वैल्यू क्या है, x माइनस थ्री वैल्यू क्या है, ठीक है। अगर आप यहाँ खड़े हो तो आप पिछली तीन वैल्यूज़ देख पाओ। अगर ये मैकेनिज्म आप किसी भी डेटा स्ट्रक्चर से अचीव कर सकते हो तो उसे आप यूज़ कर लो, ठीक है। तो ऑब्वियसली मेरे दिमाग में सबसे पहला डेटा स्ट्रक्चर क्या आ रहा है, एरे आ रहा है। हम एरे की हेल्प से इसे स्टोर कर सकते हैं। तो we'll create one array, but let's say हमें uh, क्या लिया था, n is equal to four ना, तो आई थिंक इसे हटा देते हैं, हमारा क्वेश्चन खाली इतना है, ठीक है। तो लेट्स से हमें n is equal to four निकालना है, तो ऑब्वियसली मुझे एक ऐसा एरे बनाना पड़ेगा जिसमें फोर इंडेक्सेस हों, ठीक है, यानी कि इंडेक्स फोर भी प्रेजेंट हो। तो this is index number zero, one, two, three and four, ठीक है। तो what is the size of this new array? Size of this new array is five, तभी इसमें चार इंडेक्स होगी। तो हमें क्वेश्चन में जो भी n दिया था दैट वाज फोर, और हमने एरे किस साइज का बनाया फाइव का, यानी कि n प्लस वन साइज का। Why n plus one? Because मुझे चौथी इंडेक्स चाहिए, चौथी इंडेक्स का ही आंसर रिटर्न करना है, ठीक है। अब इसे प्रीफिल करते हैं जो भी हमारे पास वैल्यूज गिवन है। तो वैल्यू क्या गिवन है, जीरो पे आंसर जीरो है, वन पे आंसर वन है, टू पे आंसर वन है, ठीक है। इतनी चीज़ क्वेश्चन में गिवन है। नाउ मुझे यहाँ के लिए सॉल्व करना है, ठीक है, यानी कि मैं लूप चलाऊंगा i is equal to three से लेकर के कहाँ तक, n तक, बोथ इंक्लूसिव, ठीक है। N आपका यहाँ पे क्या है, n is four, ठीक है। तो हम इंडेक्स थ्री एंड इंडेक्स फोर दोनों को आइटरेट करेंगे और हम कहेंगे इस वाले इंडेक्स के लिए आंसर क्या है, पिछली तीन इंडेक्स का सम। तो zero plus one plus one क्या हो जाएगा, टू, ठीक है। Then we'll move ahead. अब हम कहेंगे इस इंडेक्स के लिए आंसर क्या है, पिछली तीन का sum, so this plus this plus this, तो two plus one is three plus one is four. Great, done, हमारा क्वेश्चन सॉल्व। जैसे आप बाहर आओगे एरे खत्म हो जाएगा, तो यू कैन रिटर्न इस प्लेस पे जो भी आंसर है, यानी कि array of n you can return, ठीक है। So this is called dynamic programming. और यहाँ पे हमने क्या टाइम यूज़ किया, हमने यहाँ पे यूज़ किया big O of n time. Obviously हम इतना आइटरेट कर रहे हैं एंड देन पीछे के तीन का सम ले रहे हैं। क्या हमने कोई एक्स्ट्रा स्पेस यूज़ करी? हाँ जी, हमने big of n plus one extra space use करी। नाउ माई क्वेश्चन इज, क्या तुम्हें ये स्पेस की ज़रूरत थी, क्या इस एरे की ज़रूरत थी? हम हर बार क्या कर रहे हैं, हम लास्ट थ्री वैल्यूज़ कैलकुलेट कर रहे हैं, ठीक है। हम खाली लास्ट थ्री वैल्यूज़ का यूज़ करके अपना आंसर निकाल रहे हैं। तो क्या मैं तीन वेरिएबल नहीं बना सकता? बिल्कुल बना सकता हूँ। So let's say P of zero को मैंने ज़ीरो बना दिया, पी ऑफ वन को मैंने वन बना दिया, पी ऑफ टू को मैंने वन बना दिया। ये बेस केसेस हैं, ठीक है। Now I try to solve. मैं चलाऊंगा loop for I is equal to three, ठीक है, I is less than equal to हमारे एन के, and then I plus plus, and then मैं यहाँ पे एक सम नाम का वेरिएबल लेके आ जाऊंगा, ठीक है, int sum is equal to zero, ठीक है। ऑब्वियसली मैं इस केस को हैंडल करूंगा कि एन की वैल्यू अगर टू या टू से छोटी है तो इन तीनों में से कोई एक आंसर रिटर्न कर देंगे। For this we can use ternary operator and all, वो भी कोड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने कहा सम मेरा इनिशियली ज़ीरो है। अब जब आई की वैल्यू थ्री यानी यहाँ पे, तो आपका आंसर क्या होना था, पिछले तीन का सम। तो इन तीनों को उठा के लेके आ जाओ, P of zero plus P of one plus P of two, ठीक है। तो सम क्या आ जाएगा, सम बन गया मेरा one plus one is two, two plus zero is two.
ग्रेट, तो ये वैल्यू मुझे मिल गई। Now you see if this is P zero, this is P one, this is P two, तो for four this has to be P two, ठीक है, this has to be P one, this has to be P zero. तो मैं यहीं पे इन वैल्यूज़ को अपडेट कर दूंगा। मैं कहूँगा जो भी मेरा सम निकला, ठीक है, वो अब क्या होना चाहिए, वो पी टू होना चाहिए। सो मैंने लिख दिया P two is equal to sum, ठीक है। चलो ये तो आपने मजे से कर दिया, बट यहाँ देखो सम की वैल्यू टू है, मैं इसे अपडेट कर दूंगा तो मैं फिर इन दोनों को अपडेट कैसे करूँगा, ठीक है। तो हम हमेशा बॉटम अप चलेंगे। कैसे अपडेट करेंगे, हम कहेंगे पहले भाई इसको अपडेट करते हैं, तो we will say P of zero, अब तुम पी ऑफ वन की वैल्यू ले लो फॉर द नेक्स्ट आइट्रेशन। फिर हम कहेंगे पी ऑफ वन, तुम पी ऑफ टू की वैल्यू ले लो for next iteration. Now we will say P of two, अब तुम सम की वैल्यू ले लो। तो मेरा कोई भी डेटा लॉस नहीं हुआ, मैंने तीनों को अपडेट कर दिया, ठीक है। एंड ये फॉर लूप बंद कर देना, फाइनली जो भी आपका सम है वो रिटर्न हो जाएगा, ठीक है। तो this is the entire logic. अब इसमें हमने क्या किया, एक्स्ट्रा स्पेस नहीं यूज करी, नो एक्स्ट्रा स्पेस। तो this is single shot big O of N operation, ठीक है। ये time complexity big O of N है और कोई भी एक्स्ट्रा स्पेस नहीं, भाई तीन वेरिएबल यूज कर रहे हो, क्या ही एक्स्ट्रा स्पेस, ठीक है। चलो ग्रेट, इसे सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले बेस केस हैंडल कर लेते हैं कि if n is less than equal to two, ठीक है। तो इस केस में आंसर क्या क्या होगा, तो सबसे पहले यहाँ रिटर्न लगा देता हूँ। अब क्वेश्चन में क्या है भाई कि अगर n इक्वल इक्वल है ज़ीरो के, तब तुम सीधा ज़ीरो रिटर्न कर दो, अदरवाइज वन रिटर्न कर दो, ठीक है। कहने का क्या मतलब है भाई, देखो n ज़ीरो है तो आंसर क्या होगा ज़ीरो, एन वन है तो आंसर क्या होगा वन, एन टू है तो आंसर क्या होगा one, correct. N is less than equal to two वाली केस हैंडल हो गई। नेक्स्ट चलते हैं, अब अपने तीन वेरिएबल बना लेते हैं। प्रीवियस ज़ीरो, इसका आंसर क्या है ज़ीरो, ठीक है। देन इंट प्रीवियस वन, इसका आंसर क्या है one, then int previous two, इसका आंसर क्या है वन, ठीक है। Now we'll try to iterate it. Int i is equal to three, i is less than equal to n, and then i plus plus, ठीक है। Now I will say int sum, या sum को बाहर निकालना पड़ेगा, wait, uh, int sum is equal to zero, ठीक है। Now here we will say sum is equal to, तीनों प्रीवियस को ऐड कर दो, previous zero, previous one plus previous two. अब वैल्यूज को अपडेट करते हैं, ज़ीरो में आ जाएगी वन की value, previous of one, then previous of one में आ जाएगी टू की value, previous of two, then previous two में आ जाएगी करंट सम की value is equal to sum. बढ़िया। Now after this for loop we can say return sum, ठीक है। सो आई होप तुम्हें समझ में आ गया होगा, इसे रन कराते हैं। Great, now let's try to submit it and done, ठीक है। सो बस यार ये था आज की वीडियो में। आई होप तुम्हें आज की वीडियो पसंद आई होगी और समझ में आई होगी। And before ending thanks a lot, क्योंकि मुझे बहुत सारे मैसेजेस आए तुम लोगों के पूछने के लिए कि भैया हेल्थ ठीक है या नहीं ठीक है। I am truly very grateful for all this love and support. So बस मैं मिलता हूँ तुमसे कल, तब तक के लिए bye bye and take care.